बिसमिले रह्मान रहीम असलाम वालेकुम वेलकम तो प्रोग्राम वाइस ओफ गिल्गित बिल्दिस्तान और मैं हूँ आपकी होस महविश मुम्ताजबिक नाजरीन हमने पाकिस्तान की मौईशियत के उपर बारहां डिसकुशन की है इसके लावा फैक्ट एंड फिगर्स भी नजर आ रही है इसके उपर आज बात की जाएगी इसके लावा साथ ही साथ अगर देखें तो फैडरल में पीटी आई की गर्वर्मेंट इसवाप मुझूद है और गिल्गित बिल्दिस्तान में नून लिकी गर्वर्मेंट यह जो बीच में डिस्टन्स आया है इसकी वज है इसकी लिया जाए लिए स्टेक्टि बात करें गे इसके लिए मुझूद है आज के पहले गैसा चेर्मेंस स्टेंडिंग कमेटी गी गल्गित बल्तिस्तान काउंसल और इसके एलावा तरजमान भी यह मुस्लिम लीगम नून के अश्टफ सदा साहब असलावन अल्कम ट गिल्गित बिल्टिस्तान लेजिसलेटिव इसम्बली काच्छों इंतियास हैदर खान असलाम उलेकुम और आपको भी प्रोग्राम में खुशाम अधीर उनके साथ तश्री फर्माएं हमारे तीसरे गेस्ट जो के हमारे प्रीवेस प्रोग्राम में भी शामिल थे पी टी आई की तरफ से हमारे साथ मौजूद है जिप्टी जनरेल सेक्टरी पी टी आई गिल्गित बिल्टिस्तान प्रोफेसर साबिर हुजैन असलाम उलेकुम और वेलकम तुट प्रोग्राम नाजरी यहां पर आज हमारे पीनों गैस मौजूद है जो के आज मौशियत गिल्गित बि बिल्टिस्तान की महशियत बर्किसमती से बिल्टता बहुतर सालों में इस अलाके की महशियत पर कोई खातर खाद तबज्यू नहीं देगाई जिसके वह से हम आलमोस्त अक्रिबर जोगित गवानरी सो परसंट वफार के ओपर डिपेंड करने वाले वाहिश सुगा है एक अ जिसमें से पैन्टिस से टारीस अरब रुपे ञेड़ तर्कियाटी मतमे और लेड़कर आप रख्रोप में पर्षेस अरभरुपे आपके तर्कियाटी मतमें आपके लगरत हैं जो कि टेकरीब आं सो परसंट आप वफाक से ले हमारे लागे की बदक्समती यह है कि हम से पहले की जो मुख्लिफ शेप्स के अंदर बिल्गित बल्सितान के अंदर खुमते रही उनों ने गिल्गित बल्सितान के जो जो गिल्गित बल्सितान है कि ऐसा रिच अलाका है कि हमारे लोग सोने के कान की ओपर बेल कर नूके सुन है हम ना přिस स्को यूटिलाइज करने के लिए का इसको कवान के लिए इसित्माल करने लिए के लिए एकोनिमी को भूस्टप करने के हमने बाद्के तरूममे सादे हम इस्तिमाल नहीं किया जिसका खैम्यादा आश की नहीं नहीं नसल भूगत रह दिया अब देखें, आपके 85% पाकिस्तान की टूरिजम है, वो गिल्गिल बल्सितान के अंदर है, आपके तमाम किमती जो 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 हाईर है, किमती पर्थरू से लेके, हर किसम के जो आपके मिनरल में आप देखें, वो अलाका भरा परा है, हमारा एक पहार का अगर सीना चीर है, तो को बिल्गिल बल्सितान बगल सकता है, तो पर यह क्यों नहीं पॉसिबल बोलो पारा है, मुझे बताईए पिक पॉसिबल नहीं की मुझे फुजवात हैं, एक तो एड मैं आपको बता रहूं, सबसे पहली हुए जाई है कि हमारे अपनी लोकल लिजरिशिप में माजी के अ यूस वालों का कि आपने मुका दिया एक दफ़ा फिर और पर्टिक्रली यह जो सब्जेक्ट आपने चुना है, इसमें मेरा थोड़ा इंटरस इसलिए भी कि मैं एक एकनॉमिक्स का तालबे नुम रहा हूं, मैंसी एकनॉमिक्स मैंने डिग्री की हुई है, तो कुछ चीज इसको किस तरह से इस्तिमाल करेंगे और किस तरह से फाइदे लेंगे, यह एकनॉमिक्स में यह आता है, जी वी की एकनॉमिक्स हम यह नहीं कह सकते हैं कि वहां पे बिल्कुल एकनॉमिक्स नहीं है, एकनॉमिक्स वहां पे मौजूद है, लेकिन उसका जो स्केल है, वो कम हो सकता है लेकिन अगर आप हिस्ट्री देखे अच्टालिस से और अब तक तो आपको बड़ी चेंजिस एक्नॉमिकल डिवलेप्मेंट में बड़ी चेंजिस आएंगे वहां पे जितने भी डिवलेप्मेंट्स वर्क्स हुए चाहे वो प्रावेट से वह चाहे गुर्मेंट ने आपको लेटस मिसाल देता हूं जो गिलगित्स करदो रोड बना ये जब कंप्लीट होगा तो इसकी विज़े से जो वहां की महिश्यत के अंदर जो बड़ी तबडिली आजाएगी बहुत बड़ा इंपक्ट आएगा सत्पारा डेम चोटा सा प्रोजेक्ट था इंपक्ट जनरेट होता है मैं आपको छोटी मिसाले दो सत्पारा डेम जब स्टार्ड हुआ तो आपने देखा होगा कि वहां पे लोगों ने दुकाने भी बना लिए सिमेंट वाले की और सिरिया वालों की वह भी हुए लोगों को जॉब अपरचुनिटीज मिलें ये तमाम एकनॉमि फीगर पे गिया है उसके लिए ते एकदाम नहीं किया गया और जो अशर्ब भाई की बात बिल्कुल एगरी करता हूँ कि ये 66 अरब का हमारा लास बजट था जो इसमेली ने पास किया ये गरांड है वफाकी हुकुमत हमें गरांड दिया जाता है उसमें से मेरे खैल में को बहुत चीज़ा आता है और डिवलेप्मेंट में जो आपके स्कीमे होती है चाहे वो मेंबर की स्कीमे है चाहे गर्मेंट के अबनी प्रियाटीस होते है ये चीज़े तो इसका गेप भी देखे बहुत ज्यादा है दूसी तरफ आप देखें गिल्गित बल्दिस्तान वह वाहिद बतकिसमत सुवा है जहां पे जो गुर्मेंट जाप के लिए लोग बहुत ज्यादा टरपते है और टूइंटी सिक्स परसन आफ पॉपलेशन हमारी जो है ना गुर्मेंट इंप्लाइस है इसी वज़े से पेंटालिस अरब का जो नन डिवलेप्मेंट है उस में से मेरे खायल में अगर में गलत नहीं हो तो 27 से 28 अरब सुर्फ तनखा के मद में हमारी एकराजात है साला ना अब आप किस तरह से एकनामिक को जेनरेट करेंगे हाँ दूसरी तरफ हाँ अपने अपरचुनिटीज देखे आपके पास शायद दुनिया में कोई ऐसा मुलुक हो कि इनका काम किया गया है काम दिखा है और कुछ लोग तनकीब भी करते हैं मुझे यह पताए कि हमारे मुशियत को गिल्गित बलतिजान मुशियत को उपर लेके जाने में इनका हाथ रहा या भी नहीं रहा या फिर बाकी पार्टीज की तरह इनों भी वही सिलसला जारी पर जो पर आ अगर ग hostage लेवल पर काम करे फाडिल लेवल पर पालिसी बना या सुवाई कुछा कि जो development में इसमें कोई शेक नहीं है, इसमें कोई इखिलाब भी नहीं है, गो कि मैं मुस्लिक के मुखालिफ रहा हूँ, उनके कैनिडेट को हरा हूँ, assembly में हमने सबसे ज्यादा position के और opposition करना हमारा हक है, मैंने personally मेरे जो opposition होती थी वो issues पे होते थे और हम जब opposition कर रहे होते हैं, तो हम उसका फिर हल भी बता रहे होते है, assembly के अंदर, यह नहीं कि कि किसी एक बात को ना पसंद करके एक जाती उसके लिए नहीं, issues पे हम करते हैं, और वो issues logical होते हैं, और उसके solution भी हम देर होते हैं, इसमें कोई शेक नहीं development का काम, जो 6 अरब से 7 अरब हमारा development का था, वो 14, 15 और दरम्याद में 18 अरब पे भी गिया, यानि डबल कर दिया, डबल से भी ज्यादा हुआ, उसके इलावा PSDP में उन्होंने काफी fund रखे, बड़े प्रोजेक्ट, जिसमें मैं आपको बता दो, गिल गिल्गिल्स कर दो, बहुत सारे लोग कहता है, जी, यह अदा करूँगा, पर्सनली उनकी हकूमत का शुकूरिया, इसलिए अदा करूँगा, मुझे पता है, इसमें 42 अरब रुपिया खरश हो रहा है, जो एक, इस एरिया की तकदीर को तब्दीर कर देगा, यह बैसिकली यह रोड कनेक्ट करेगा, सीपेक रोड को, तो आप समझ किया, मेरे साथ नहीं सारे अपोजिशन के साथ, हम एलेक्टरिट मेंबर थे, यहां पे उन्हों ने गलत पॉलिसी किया, सीम साब ने, जिसका इहतिजास हमने उनके सामने भी किया, हुकूमती मेंबर को दस करोर दिये, हमें छे करोर दिये, हमने का, जी हम भी तो में इस पे तो बोलेगा तो अगला बंदा कहेंगा, जी यह तो आपके नक्ष कदम पे हम चैल पड़ा है, वो एक गलत सिस्टम है, साविर साब जैसे के काजमतिया साब ने कहा के मोईशन को भी उपर लेके जाने में कहीं न कहीं ने का किर्दार रहा है, आप इस बात से हमा है, बाकी जो में सब्जЕक्ट हैं, टूरिजम मीनिरल्स और जो मायंस मिनरल्स और फारेस्ट है, वो सारज सब्जच्ट इनके, मशर फ इसदा साब स्टेंडिंग कूमिटी के चेर्मेंड भी है, और इस तो इन वोगों ने क्या तिर में डिपेंड करती है, वहां की बेहतरीन इंफराइस्ट्रिक्चर आपके पास हो, अब ये रोड कम्मिनिकेशन की जो बात की अपने वजीर काचो अम्तियास साब ने इस पे पेश्रफ जारी है, क्योंकि इसमें फंड की अलोकेशन हमारी हुकूमत ने किया, मरकस से फंड रि माश्य डेम् में पच पांच दफार हर मनिस्ट लेके गया, हर प्रिजडेंट लेकी गया, हर प्राइम मनिस्टल ने वहा तख्टी की नकाब कुछाए ऑफश हमरा क् का फोकस है, के मुलक बड खोर्दीफिय और प्राइम मेंस्टलि इम्रान का कीफार्ण खास मुयर क मनुं बेतर क्योंकि हम यह लोग आवाम में जाएंगे तो पता चला चलेगा कि प्रैक्टिकल इन्होंने क्या और किस फिल्ड में काम किया है तो यी बेक आज है टुरिजम उसका बुनियादी एकाई है वहाँ के लिए टुरिजम को बूस्ट अप देना है और हमारी गूर्मेंट का में फोकस भी है प्राइम मेंस्ट इमरान कान वी दी ने शार्ट सिपेन आफ टाइम में आप ने देखा कि यूके टुरिजम एडवाजरी उन्होंने रिलिस किया कि पाकिस्तान और गिल्गित बल्दिस्तान वो डिस्टेनेशन है दुनिया के टाप टेन जो वहाँ जाना ब गिल्गित बल्दिस्तान के जो टुरिजम से फंड जा रहें वो तो डायलिक फैडर को मिल रहें लेकिन गिल्गित बल्दिस्तान के अवाम को तो खुद इससे वदाय को फाइदा नहीं है उन्हों किसी तरह पे होता है ना बाई जब आपकी एक्टिविटी होती है या को सिंसिटाइस करें कि यह यह फ्लास हैं यह खराबिया हैं और हम की से एकुमोडेट गया जाए हमें तो मुक्र ही नहीं मिला है तुरिजम मिनिस्टर साब को खुद यह कहना है कि इस साथ टूरिजम से तो गिल्गित बल्तिसान को 5% भी मुनाफ़ा नहीं हो रहा इंशाला अपकमिंग जेज में मुनाफ़ हो सकता है। जी मैं हुष इस बात का जवाब देने से पहले में हमारे साविर साप बदकिसमती यह है कि इनकी जे पूरी टीम है, टॉप टॉप टॉटम में इनके प्राम है, सुछ से लेके साविर साप जेसे कारकुनु तक इनके जहन में एक ही चिप फिट है, और वो में अमानू की रख है। ठीक है जी? इनका यह कहना कि जिल्गित बल्सितान जोएना जी, पीसफुल डिकलेर हो गया है, तो मेरे बाई जिल्गित बल्सितान ने घमट किसकी है, आप के पिके को पीसफुल सोबर डिकलेर क्यों नही है, आखर गिल्गित बल्सितान पीसफुल अलाका डिकलेर होके यूरप के कंट्रीज अगर वहां पे तुरिजम के लिए लोगों को सजिस्ट कर रहे कि आप जाएं, तो यह अल्ला के बार मुस्लिमिक नून की सुभाई गवर्मेंट का कमाल है, कि नून ने लाइन आडर के आप रहें, जिस दिन आपकी कौवर्मेंट होगी, गिल्गित बल्सितान में अगर कभी बन जाया आपके, उस वक्त आप फिर इस क्रेडिट को लेने की कोशिश करें, ना? देखें, देखें, आँ, ने, आप मुझे बात कंपलीट करने दें, आप कह रहें, आप कह रहें कि काउंसल ने क्या किया, मेरे बाई काउंसल ने उस टेक्स को खतम किया, आवाम की खाहिशाद के उपर, इस काउंसल ने, जिसका एजाज मुझे ये हासल है, कि दो हजार बारें के अंदर जो पीपल्स पार्टी ने जो टेक्स हमारे अलाके के लिए लगाए थे, गो कि इस प हमारे अवाम ने इस पर सक्त रिजिस्टर्स दिया, दो साल पहले, और अवाम ने कहा कि ये टेक्स हम देने के लिए तैयार नहीं है, तो अवामी खाहिशाद के उपर उस टेक्स को पांच साल के लिए मुझे का हिजास हमें हासल है, हम ने किया अपने प्रामिर्स्रिस से, तो आप बात करें, देखें, बात एक दुसरे के उपर ब्लेम करने से कुछ नहीं होगा, आप ना मानें, ठीक है जी, हमारा इस से कोई खरस नहीं है, साविर साब कि वफाक में गर्वर्मेंट किसकी है, गिल्गित बलसितान में गोर्नर कौन है, चीफ मिनिस्टर कौन है, न लेकिन अंक बन करके तनकीद नहीं करें, अभी क्या साबिर साब को गिल्गित के अंदर कैंसर हास्पिटल नदर नहीं आ रहा है, गिल्गित के अंदर दिल का हास्पिटल साबिर साबिर साब को नदर नहीं आ रहा है, जुगलोट कर दो रोड, 42 अरब को प्रोजेक्ट साब साब को नजर नहीं आ रहा है साबिर साब की जूग लोट के ंदर इस फक्रणसा इनका तालुक है वह पे दस से बारो अरब रुपए लग चुक है इनको नहीर नहीं आनका बन नहीं इनकी जगह में होता में स्टीड पर बैठा हुगता आप यकीन जाना है मेरवіс मैं पीटियाई ने अगर इत्मे काम किये होलते हैं, मैं बबाँएं के दोल उतराफ करता और ने कि खुंच्छ को क्रदा है. हम ने जो काम का पुरोजेक्स का पहाड कहड़ा किया है. हमारी गमिन्मड मैं मिया नौच शरीप साब के खुसूसिय दिल्चसपी। शाहिद खाकान अबाजी साब की खुसूसी दिल्चस्पी और हाफिज हाफिज रह्मान और उनकी टीम की जो कंपिटेंसी थी उसकी बदूलत जो हमने प्रोजेक्स का पहाड जो एक सूसाट से सतर बिलियंद के जो फैटर पेज़ डिपी के जो हमने प्रोजेक्स लगाए हैं साबिर साब की गौर्मन उस पहाड के बाराबर यह उससे थोड़ा से नीचे भी कोई पहाड कर लेंगे और अजिट का तो हम इस दिन उनको खराजे तैसिन पेज़ करेंगे जी साबिर में काच्छु इंतिया साब जानी परूँ हम देखें अश्रफ सदा साब को ऐसे आप फ्रिडम दे दींगे तू यह यकीना आपड़ी पार्टी के वह सारी अगर वफा यह कहते हैं हम देखो एक तफियली टाइब का प्रोविंस है ना डिपेंड करता है मरकस के उपर अब यह मरकस ने इनको रिलेक्स किया जहां जो भी हकुमत बरसर अक्दार आई है पेपल प प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा आजाद जमू कश्मीर और गिल्गित बलतिसान वो अलाका है निगलेक्टिट जहां हम डिस्टर्बेंस इंटर्फरेंस नहीं करेंगे प्रिडिकल यह इनको शाबाश देनी चाहिए हमारी हकुमत को मरकस को रही बाद गुर्णर डिपेंड करते हैं वफा की उपर और हमारे उपर यह हमारे रह मुकरम पे हैं तो इनको हम वहां इंटर्फरेंस प्लिटिकल डिस्टेबलाइस नहीं करेंगे इनको काम करने दें और यह तो हमारा शुक्रिया अदा करें बाई यह क्योंकि पीबल पार्टि के इदर हकुमत और हमारे यह Rosie होई उस फॉक्रिया अदर इंटर्फरेंस किया यहां नों की हकुमत बनी वहां पीबल पार्टि पार्टि के उस helmets के उसमें अब हमारी चुमत ने वूदे ऑटहरा मेहने मैं सान में इन्होंने वहां की सुवाई हकुमत को काम करने बाई जो बी प्रजक्स हों पावर प्रोड्यक्ट किया नाजाईदी के नाजाईज है? जो सुडकर और गय्स के अनल सकड़ों के अनर गेस के कन्यक्शन देने के जो प्रोजेक्स अप्रूव किये थे क्या वो ना जाइस था आप एक ना जाइस प्रोजेक्ट गिने के जी तो आप मेरी बात सुनने मेरे बाई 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 यह है आप दोनों को डिस्टरबन्स आ जा जाती है जो डिस्टेंस इस वज़े सापको बहुते मौदा भी खराब होते हैं हम अगर अपने सब्जेक्ट से हटेंगे तो इस बहस के लिए और आप प्रोग्राम रखेंगे जिसमें अश्रब भाई अपने कारणामे गिनेंगे बहुत अच्छी बात है हम तो वेलकम करते हैं हमें एक उमीद थी और अब भी है कि इबनाद खान शायद कुछ इस इस इलाक उस्तार थागिना है मैं हमारा साथ अरब से सतना अरब या पंधर अरब कर दिया तो आप इसको पच्चीस ए तीस अरब करें फिर फिर हम जिस तरहुआ जिस तरह फिन ‑‑ पोजिशन में होकर मैंने अच्छे काम किया या इन उसको एप्रिशेट किया उनको भी करेंगे लेकिन हमें इस बहुत में नहीं पढ़ना चाहिए कि किसी एक दूसरे पर तनकीद करेंगे तो यह मसले का हल नहीं होगा आपका जो सवाल था वहां पे जो डिवलेप्मेंट के काम हुए जब डिवलेप्मेंट के काम बढ़ जाता तो मैं इस अपोजिशन में आपको बता दिया कि गोकीन मुझे बहुत सारी मुश्किलात होए मेरे अपने हलके में मेरा जो कंपिटेटर था नून का बंदा उसने काफी रिकावर्ट डाला बहुत सारे मेरे सिकी में मिस हो गया है इसी वज़ज़ से लेकिन हमने अपने इस ला जो दस साल जो मेंबर रह रहके वहां पे पीपल्स पार्टी के मेंबर रहा उस से ज्यादा डिवलेब्मेंट के काम इनिशाललह इस पांच साल में मेरे हलके में मैंने ले आए इसमें मुझे बताई के लिए कौन से प्रोजेक्स हैं आए इसमें हैसाद अमर आईयूब्स साब बी था थे बल्कि दो दन पेटले पर सुप और कल आसम बाजवा साब नहीं अटशी प्लाह ये थे कि अगला एक हमारे बतकिसमती ये है कि विए बड़ा प्रोजेक्ट जो नेशनल लेवल को इंटरनेशनल लेवल को हो उसको मैच की तक्सिम का ऐसा जगरा हमारे मुखालफिन चोड़ देते हैं कि वो हमारे अलाके की नई नसल के अंदर एक ऐसी महरूमी को जनरेट करने के कोशिश करते हैं. देखें, सी पेक एक रस्ता है, जो आपको इंट्री दे रहा है, खालीज के ममालिक तक, यूरप तक, ठीक है जी? मैंने जिसके पहले आफसर किया कि जिल्कित बल्टिस्तान में अपने पोटेंशिल को फोकस करना है, कि गवादर के जरीए हम गल्फ कंट्रीज में अपनी कौन से एक्सपोर्ट के प्रोडिक्स हैं, जो हम ले जा सकते हैं, यूरप तक हम क्या ले जा सकते हैं, अगर आप उ अगर दुनिया का महिंगा तरीम जो नजी, टाइल, गिरनाइट, संग-े-मर्मर, अगर उसकी कटिंग और पॉलिशिम इंडिस्ट्री उस एकनामिक जोन के अंगर होगा, वो लगेंगे, वो एक इंटरनेशनल स्टेंडर्ड को इंशोर करेगा, वो फिल सी पेकर रखते हैं यूरॉप को जाएगा, तो आपके हाँ जोने जी, रिजा उसाने चुरू हो जाएगे. लेकिर फिरहाल तो कोई प्रोजेक्ट नहीं गिल्गित-बल्जिसान ही जो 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 आपके इलाके का जो जाइज हश्सा बनता है, मैं आपको इंशोर करता हूँ, कि रियासत बाकिस्त को इतिमाद में लिए बगेर, जो केज़वे है सी पेक का, ये पॉसिबल है कि सी पेक आगे कामयाभी की तरफ जाए, सिर्फ मैं आपके प्रोग्राम के तोस्त से, अपने नही नसल से, अपने यूद से, अपने जो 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 एहल फिक्र और अहले दानिश से, ये गु जिल्गित बल्टिस्तान से हम दुनिया की महन्डियों तक, जिल्गित बल्टिस्तान की जो एहम प्रोडेक्स हैं, जिसकी दुनिया में महांग हो सकती है, उस पे फोकस करने के लिए प्लैनिंग करें, और उसको लेके जाएं, और ये देखें, मैं आपको ये भी बता कि जिल्गित बल्टिस्तान के अउपर ये बहतर सालों से रियास्त पाकिस्तान का एक इहसान है, कि जिल्गित बल्टिस्तान जिस तरा हमें शूरु में कहा जिया हमारे एकौनमी नहोने के बराबर है, और हम ड़पेंड करते हैं वफाग के उपर, आज अलहम्दुलिल्हा मiddagolfonnag. साभ, कि अललाओन ने लाकर हमें उस मोड़न पे खड़ा किया है, कि पाकिसितान की एकानुमी हम्हा. पाकिस्तान का मस्तखबिल, पाकिस्तान की माश्यत। बल्किन में जेता हूं कि फाकिस्तान की सावरेंटी पेलिद बल्किस्तान जूर चुकी है और हम उस पोजेशन में आ गए हैं कि हम अपने साथ-साथ मुल्क की माईशत को सहरा दे दे और मुल्क की बका को सहरा दे दे तो हमारे नौजवानों के इसमें प्राल कितार है अश्रफ सदा साथ ने बात की लेकिन खुबसरत बातें करना एक अलग बात है प्रेक्टिकल इनकी हुकुमत को जो चार साल था इन्हों ने फंजराप्टाप से लेके हावेलियां तक अपने रिजन के अंदर चार सो बीयासी किलोमेटर जो बात करते हैं वहां इन्होंने सिटाय से इस हवाले से और आसिम बाजवा साब से भी हमारी उमीद है उस अलाके में खिते में उसने सर्विस सरजजान दी हैं तो सी पेक के आब हम अपना डियू शेर ले लेंगे हमारी हुकुमत देगी और जी बी की महरूमिया खतम होंगी आपके हुकुमत देगी नहीं आपके अपने जो मेंबर्स ने पीमलन के डॉक्टर इकबाल साब हो गया मैं जरमीन साब कुद कहते वे नजराते मेरे प्रोग्राम में बात करिए कि कोई प्रोजेक्ट फिलहाल नहीं है संब्ली में इंट्रिदूश नहीं हुआ इस वक्त आप मुझे बता दूने की बात काजिट जएसाब भी प्रोग्राम में शामिल थे, आप कैसे कह सकते हैं के प्रोजेक्ट हैं? मैं आपको अर्च यह करूंगा, सीपेक कितना बड़ा प्रोजेक्ट है इस वक्त आप मुझे बता हैं कि पाकिस्तान और चाइना के लिए सबसे चोड़ा है? यह सीपेक से हैं इसमें मैं भी थोड़ बोलना है यह एक इंटिफाइन होने किया गिजर चत्राल रोट अभी उसकी हवाले से पिछले इनके दोर में बंदिश थी और हमारी हुकूमत ने उसको टाफ प्रारिटी में रखी उस पे फंड्स की एलोकेशन हुई और उसको इसे में रखा किया मुटफिक का जिसमें हुकूमत ने विसाद दिया कावदात अपोजिशन की तरफ से हमने काया जी सी पे के हवाले से इसमेली को इतिमाद में लिया जाए क्योंकि हमारी नमानलीगी वफाक में नहीं है इसलिए हमें उन्होंने नहीं सुना और अभी तक कोई प्रोग्र करने तू सोशार मेलिया जो हम होने नहीं नहीं देंगे हम हम होने नहीं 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 आपको बताओ मेरे बाई मेरे बाई ने चे चत्राल वाले बिस्निस है नहीं यह वहाँ पर तो, गरान है, तो जहां पर टेल पर जा कि वह गरान दे सकते हैं, तो स्टार्ट में नेक पर क्यों नहीं रह सकते, 400-67 किलो मीटर वाले पॉइंट पे, जहां बलव बलशकित्थान में वह अर्बूर्पया, ग्रांड की शकल में दे सकते हैं तो जीबी को क्यों नहीं रह सकते हैं इस सिपेग की वज़े से हमें हमें जो तबकु वाद जो हमारी ख्वाइशाथ है वो बहुत आसान हैं बहुत इसमें कोई इतनी कंट्रिबूशन भी नहीं कि चुबन अरप डालर में से उन्होंने इस तो बिसनिस नहीं करें आप ये दो सिकी में दियामर बाशा डेम और रूंदू बौन जी डेम ये दो बनाएं बारह तेरहाँ अजार मेगावार्ट बिजली पेदा होगा वो आके फ़ोग कर रहे हैं मैं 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 आप मैंने रीस नहीं समझते हैं कि नूली की कर्मेंट स् यूघ पास होता है, जो कुछ हम ने लेना है या कुछ हमने मिलना है, हमारी बेर्टेस्मती है, कि वह हम वक्त पहले लेने कने कोश्सुश करहें , गैँ दो चाहें को मिल सकता है, तो बल्गित बल्टस्तान ही हाथ यह अपना हथ भी मांगें। त आप गिल्गित बर्टिस्तान को पंजाब से कंपरेंगें नहीं को मैं दुबारा कियता हूँ है हमें इस चीज़ पर हमें इस छीज़ पर अपने क्यासतों के ओपर इतेमाद रखना चाएगे सब्सक्राइब को बगेर यह देरपा नहीं होंगे जो भी फैसला होगा और हमारी कोशिश है सेंटर में हमारी गर्मेंट है और सीपेग में इन्शाला प्राइम मैंनिस्टर को हमारी जो अलाके के खिते की जिगरिफियाई अहमेट का भी अंदाज़ है और वहां जो अग्रामिकल जो जादा जो रोड़ जे का सकते हैं और सी एम और गवरनर साथ यस एक्ज़ेक्टली बिल्कुल बिल्कुल अभी तो जब तक यह है इन्हों ने किया नहीं यह देखो ना गवरनर को चैंज ह पावर्स जो है सीम के पास हैं इन्होंने साड़े चार साथ शाबाज शरीफ के साथ सलीफियां बनवाने में जानी गुजारी इसको चाहिए था कि वहां एक्तेसादी जोन एप्रूफ कराते लेते हैं अपना डियू शेर अभी हमारे पास हमारे पास तो अभी आगे हम जब जाएंगे तो हम अपना डियू शेर लेंगे आपको तीस सिकंड में आपका लूगा मैं ये कहता हूं कि एगरी है पी ट्याई वाले भी और हमारे अश्राब भाई भी नूनली के तर्जमान है कि अब तक हमें कुछ नहीं मिला दिये बगएर ये काम्याब नहीं हो सकता हम त कुला है स्टूडन है ये सारे मिलके एक पेश पे आ जाए हमारी तर्फे कोई डिमांड जाए तो ये मिलेगा मुलाना फजल रहमान ने तो इदर डिमांड दे के उस पूरे रोड को चेंज करके उसने अपने अरिया से गुजार सकता है तो मुरे खैल में ये दो हजार के लिए मिया सब एक मौड़ो बना के सीप एक मेडियू शेयर देता है जो कि उसका कोई नहीं बनता वहां जबकि गिल्गित बंतिस्तार सारे चार सो एरिया जा रहा है वहां यह नहीं ले सकते हैं तो लाकामी का जिम्दार कोड़ है आखिए में देखें मेरे बाई साबिर भीर तो के सकते हैं तो एक मौत ओफ़ने बहुत जञ़ातिया कि ले दूस सवाहि ने को गौरम्निड मेया लिए और прогrogram रखें टिक हैजी में आकको ॉइवल तो खना व Caleb नहीं इन से यहां पे पांट साल कुलने हैं दोएदार दीस एकीज आप सोने मुझे कंप्रीड करने दोएदार दीस एकीज आप सेसे साल है okay this दोने हाँ से फारिक होने और next election में इंचालह ओली अजिए हम पुरे से नवाज शरीब साम के काड़ा है, मियाज साब दन दन से दस साल में नहीं आई गाएंगे, और हम जहां से सीपे के हमारे रिशूस है, हम वहां से रिजॉन्ट करेंगे, जहां से हमारे सर्दाजीज कमिशन की जो रिपोर्ट है, अंशाला अजीज हम जो बकाया जो हमारे काम रहे गए हम उसको वहाँ से कंप्लीट करेंगे यह पाकिस्तान के अंगर एकॉनोमी भी ठीक होगी यह साफ डार जिसके ओपर आई चार्जिस है वो इंशाला कर आके पाकिस्तान की एकॉनोमी को भी ठीक करेगा अगर हमें दोबारा मुकर दिया जाए तो हम आएंगे अनुनिक के हाँ पर आश्चारफ साब माहिं ज्यास साब कभी यह कहना है कि अब तक सीपे के हवाले से कुछ भी नहीं किया बट आगे के में भी कह सकते हैं कि कुछ हो सके साबिर साब को कहना है पीची आई को आने ते हा पिर हम काम करके दिखाएंगे तो सोच अची रखनी चाहिए इसके इलावा वाट शुट बी डन नेक्स्ट इसके उपर सोचने की ज़रूरत है तो इसी के साथ मुझे दीजिए जाज़ाद इंश्वाला नेक्स प्रोग्राम में दोबारा आज़र होंगी तब तक के लिए अब होगी आप की बाद सर्थ द्थ निवस्पर